Hello friends, welcome to VK24STUDYZONE। तो जैसा कि मैंने आपसे कहा था कि हम लोग मंथ वाइज बात करेंगे current affairs के बारे में, तो हम लोग बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश विशेष current affairs के बारे में। इससे पहले दिसंबर 2018 की current affairs वीडियो मैं अपलोड कर चुका हूं उत्तर प्रदेश के लिए। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो ज़रूर देखिएगा, ऊपर आई बटन पर आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर हम बात करने वाले हैं नवंबर 2018 के इंपॉर्टेंट current affairs जो कि हैं उत्तर प्रदेश के। काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होंगे ये आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए, तो ध्यान से देखिएगा क्योंकि यहाँ से आपको बहुत कुछ नॉलेज मिलने वाली है। आप चैनल पर नए हैं तो daily current affairs देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करता हूं उसके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और वीडियो पसंद आती है तो आप एक लाइक भी कर सकते हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन लेते हैं अपना। पहला क्वेश्चन है हमारा कि कालीनों के लिए प्रसिद्ध उत्तर प्रदेश के किस शहर को निर्यात विशिष्टता का दर्जा मिला है। तो कालीनों के लिए कौन सा शहर प्रसिद्ध है जिसको निर्यात विशिष्टता का दर्जा मिला है अभी? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी वाला, यानी कि भदौही। ठीक है, भदौही जो है वो कालीनों के लिए काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध है और इसको नवंबर में निर्यात विशिष्टता का दर्जा मिला है। और इसका मतलब ये हुआ कि अब भदौही में जितने भी जो कालीन उद्योग से जुड़े हुए कारखाने हैं, ठीक है, वहाँ पर उन लोगों को अब जो नई नई मशीनें हैं, नई नई टेक्नोलॉजी आ रही है, लेकिन उन लोगों के पास पैसा नहीं है, तो उनको नई मशीनें खरीदने के लिए सरकार की तरफ से जो है फाइनेंशियल सपोर्ट प्रदान किया जाएगा। तो आप ये चीज़ याद रख सकते हैं। भदौही में जो कालीन का उद्योग है वो करीब चौदह सौ करोड़ रुपये का उद्योग है। तो कह सकते हैं कि भारत सरकार को काफ़ी ज़्यादा राजस्व मिलता है, उत्तर प्रदेश सरकार को काफ़ी ज़्यादा राजस्व मिलता है भदौही में निर्मित होने वाली कालीनों के माध्यम से। तो आप याद रखिएगा कि भदौही को निर्यात विशेषता का दर्जा दिया गया है। सेकंड क्वेश्चन है हमारे लिए, चौबीस नवंबर को योगी आदित्यनाथ ने भग-, अयोध्या में भगवान राम की कितनी मीटर ऊंची प्रतिमा हेतु मंजूरी प्रदान की है? तो अयोध्या में भगवान राम की एक प्रतिमा बनाई जाएगी, उसकी ऊंचाई हमको बतानी है, कितने मीटर की जो है वो प्रतिमा होगी। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी वाला, दो सौ इक्कीस। ओवरऑल दो सौ इक्कीस है इस प्रतिमा की लंबाई। यहाँ पर से कुछ पॉइंट हैं जो आपको ध्यान होने चाहिए। भगवान राम की जो ये मूर्ति है, बेसिकली सिर्फ मूर्ति की अगर बात करें तो मूर्ति की ऊंचाई होगी एक सौ इक्यावन मीटर, इसके साथ बीस मीटर का जो है छत्र होगा ऊपर, और पचास मीटर आधार की ऊंचाई होगी, यानी कि भगवान राम जिस पे खड़े होंगे पचास मीटर उसकी ऊंचाई है। तो अगर टोटल मिला दिया जाए तो करीब दो सौ इक्कीस, अ, मीटर की जो है ये, अ, मूर्ति बनने वाली है। ठीक है, तो चौबीस नवंबर को योगी आदित्यनाथ सरकार ने जो है इसको मंजूरी दे दी गई है और ये बनाया जाएगा अयोध्या में, ये ध्यान रखिएगा।
गुजरात में जो सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा है वो है एक सौ बयासी मीटर की, ठीक है। तो अगर भगवान राम की ये मूर्ति बन जाती है तो कह सकते हैं कि ये दुनिया की सबसे ऊंची मूर्ति होगी, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि उत्तर प्रदेश सरकार ने किस देश के साथ मिलकर राज्य में फूड वैल्यू चैन विकसित करने की योजना बनाई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वाला, यानी कि जापान। उत्तर प्रदेश सरकार और जापान ने दोनों ने मिलकर फूड वैल्यू चैन विकसित करने की योजना बनाई है उत्तर प्रदेश में। और जो ये समझौता हुआ है उत्तर प्रदेश सरकार और जापान के बीच में, उसके तहत पहले पाँच वर्षों में जापान की जो कंपनियां हैं वो प्रदेश की कृषि और जो खाद्य से जुड़े हुए जो उद्योग हैं उन पर जो है निवेश करेगी, अपना पैसा लगाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, आपको पता होना चाहिए कि फूड वैल्यू चैन विकसित करने के लिए किस देश के साथ समझौता किया है उत्तर प्रदेश सरकार ने। क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि चार नवंबर 2018 को योगी आदित्यनाथ ने किस जिले का नाम बदलकर अयोध्या करने की घोषणा की है? काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे एग्जाम के हिसाब से और आप लोग को इसका आंसर भी पता होगा। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी वाला, यानी कि फैजाबाद, ठीक है। फैजाबाद का नाम बदलकर अयोध्या करने की घोषणा की उत्तर प्रदेश सरकार ने 6 नवंबर 2018 को। अब फैजाबाद का नाम बदलकर अयोध्या हो गया है, ध्यान रखिएगा इस चीज़ को, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है कि उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा अयोध्या में आयोजित दीपोत्सव के आयोजन में किस देश की प्रथम महिला ने भाग लिया? आयो दीपा दीपावली के मौके पे उत्तर प्रदेश सरकार ने अयोध्या में दीपोत्सव का आयोजन किया था और इसमें कौन शामिल हुआ था मुख्य अतिथि के रूप में, हमको ये चीज़ यहाँ पर बतानी है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी वाला, यानी कि दक्षिण कोरिया की प्रथम महिला ने भाग लिया था इस दीपोत्सव में। और इनका नाम यहाँ पर से हम लोग देखेंगे, इनका नाम था किम जोंग सुक, ठीक है, किम जोंग सुक था। और जो ये दीपोत्सव था इसका आयोजन किया गया था 6 नवंबर को, कहाँ पर? अयोध्या में, ठीक है। दक्षिण कोरिया की प्रथम महिला है ये। दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति कौन है? Moon Jae in. Moon Jae in की पत्नी है किम जोंग सुक, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। दक्षिण कोरिया की राजधानी सियोल है, दक्षिण कोरिया की मुद्रा वॉन है। यहाँ से ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ये जो दीपोत्सव था इसको Guinness book of world record में भी शामिल किया गया। एक ही दिन में एक ही साथ जो है सबसे ज़्यादा दिए जलाने का रिकॉर्ड भी इस दीपोत्सव के नाम हो गया था, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारे पास कि भारत में हाथियों का पहला अस्पताल किस स्थान पर खोला गया? क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? कहाँ पर खोला गया हाथियों का? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए वाला, यानी कि मथुरा, ठीक है। मथुरा में हाथियों का जो है पहला अस्पताल खोला गया है। वैसे तो हाथियों के अस्पताल जो है कुछ और जगह पे हैं, लेकिन जो ये स्पेशल है जहाँ पर कि सारी सुविधाएं हैं, एक्सरे से लेकर हर कुछ, मतलब पूरे के पूरे जो है ट्रीटमेंट किया जाएगा हाथियों का, तो इसकी स्थापना की गई है उत्तर प्रदेश में और उत्तर प्रदेश के मथुरा में इसकी स्थापना है, ठीक है। तो चुरमुरा गाँव में जो है ये हॉस्पिटल खोला गया है, तो ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ ये जो अस्पताल है, जैसे कि मैंने आपको बता ही दिया है, यहाँ पर एक्सरे, लेजर ट्रीटमेंट सब कुछ जो अत्याधुनिक सुविधाएं हैं वो होंगी, तो उसके माध्यम से जो है ये इलाज किया जा सकता है। ये जो अस्पताल है इसमें पशु पशु चिकित्सा के छात्रों को हाथियों के व्यवहार का अध्ययन करने की सुविधा भी प्रदान की जाएगी, उपलब्ध है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको यहाँ से पता होनी चाहिए। साथ ही साथ असम के काजीरंगा में हाथियों का एक क्लिनिक है। तो ये क्लिनिक था बेसिकली नॉर्मल जो कह सकते हैं क्लिनिक में जो ट्रीटमेंट होते ट्रीटमेंट होते थे वही जो है यहाँ पर होते थे, लेकिन ये अपनी तरह का पूरी तरीके से हाथियों को समर्पित ये अस्पताल जो है खोला गया है मथुरा के चुरमुरा गाँव में। क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है कि किस राज्य में स्थित इंटरनेशनल स्टेडियम का नाम बदलकर Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee international cricket stadium कर दिया गया? तो इसका सही आंसर क्या है? उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश का जो इकाना इंटरनेशनल स्टेडियम था उसका नाम बदलकर Bharat Ratna Atal Bihari Vajpayee international cricket stadium कर दिया उत्तर प्रदेश सरकार ने। ओके, तो बस याद रखिएगा उत्तर प्रदेश लखनऊ में स्थित था ये स्टेडियम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट है कि केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश के किस एयरपोर्ट को सार्वजनिक निजी भागीदारी योजना के तहत लीज पर देने का फैसला किया है? तो कौन से एयरपोर्ट को, इसमें से कौन सा एयरपोर्ट है जिसको कि लीज पे देने की घोषणा की गई है सार्वजनिक निजी भागीदारी योजना के तहत? तो सही आंसर ऑप्शन ए वाला है, यानी कि लखनऊ में स्थित एयरपोर्ट को लीज पर देने का फैसला किया गया है केंद्र सरकार की तरफ से। यहाँ से आपको पता होना चाहिए कि छः एयरपोर्टों को लीज पर दिया जाएगा, जिसमें कि अहमदाबाद का नाम शामिल था, जयपुर का नाम शामिल था, लखनऊ भी था इसमें, गुवाहाटी, तिरुवनंतपुरम और बेंगलुरु। तो हमसे पूछा गया है उत्तर प्रदेश का, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? लखनऊ। तो आपको ये चीज़ ज़रूर पता होनी चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली दुनिया की पहली दिव्यांग महिला का नाम क्या है, जिन्हें यूके विश्वविद्यालय द्वारा मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया गया है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी वाला, यानी कि अरुणिमा सिन्हा। ओके, अरुणिमा सिन्हा को यूके विश्वविद्यालय ने मानद डॉक्टरेट की उपाधि से सम्मानित किया है। दुनिया की पहली महिला है ये, दिव्यांग महिला है जिन्होंने कि एवरेस्ट पर जो है फतह हासिल की है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हमारे उत्तर प्रदेश का काफ़ी इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये जो अरुणिमा सिन्हा है ये उत्तर प्रदेश के अंबेडकर नगर की निवासी हैं। ठीक है, तो इन्होंने इन्होंने जो है दो हज़ार तेरह में एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी। तो बस इतना ध्यान रखिएगा, इनके बारे में ऑलरेडी मैं बहुत बार बता चुका हूँ कि किस तरीके से जो है ये एक वॉलीबॉल की खिलाड़ी थी और एक बार जो है लूटपाट होने पर जो है इनके साथ लूटपाट हुई थी ट्रेन में और इन उसका विरोध करने पे इनको ट्रेन से नीचे फेंक दिया गया फेंक दिया गया था, जिसकी वजह से इनका एक पैर काटना पड़ा था। ठीक है, तो बस याद रखिएगा इस चीज़ को। इसके बाद बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दसवें की। 20 जनवरी 2018 को किस राज्य में नारी सशक्तिकरण संकल्प अभियान की अभियान लॉन्च किया गया? तो किस राज्य में लॉन्च किया गया? सही आंसर है उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश में नारी सशक्तिकरण संकल्प अभियान की शुरुआत की गई है 20 नवंबर को। और ये जो संकल्प अभियान था बेसिकली इसमें महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए कई कार्यक्रम लॉन्च किए गए उत्तर प्रदेश सरकार की तरफ से। ठीक है, इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारहवें है कि भारत और रूस के मध्य इंद्र 2018 नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो कहाँ पर किया गया था? झांसी में किया गया था इंद्र 2018 नामक सैन्य अभ्यास का आयोजन। झांसी पड़ता कहाँ है? झांसी पड़ता है उत्तर प्रदेश में। तो झांसी स्थित बबीना छावनी में जो है ग्यारह दिवसीय सैन्य अभ्यास इंद्र 2018 का आयोजन किया गया था। ये जो आयोजन था ये भारत और रूस के मध्य हुआ था। तो अगर आपसे एग्जाम में ऐसे भी पूछा जाता है कि झांसी स्थित छावनी में ग्यारह दिवसीय संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र 2018 का आयोजन किन दो देशों के बीच में किया गया या फिर भारत और किस देश के साथ किया गया, तो ध्यान रखिएगा भारत और रूस ने इस सैन्य अभ्यास का आयोजन किया था। इसमें भारत की तरफ से इन्फेंट्री बटालियन और रूस की पांचवी बटालियन ने भाग लिया था। ये जो सैन्य अभ्यास है इसकी शुरुआत दो हज़ार तेरह में हुई थी और इसका जो उद्देश्य है वो है दोनों देशों के सेनाओं के बीच में परस्पर सहयोग को बढ़ावा देना। ठीक है, तो बस ये चीज़ आपको यहाँ से ध्यान होनी चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि 12 नवंबर को प्रधानमंत्री मोदी द्वारा किस स्थान पर गंगा नदी पर बने देश के पहले मल्टी मॉडल टर्मिनल का उद्घाटन किया गया? तो कहाँ पर बनाया गया सबसे देश का सबसे पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन बी वाला, यानी कि वाराणसी में। ठीक है, वाराणसी में, वाराणसी के में जो है गंगा नदी के ऊपर देश का पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल का उद्घाटन किया गया था प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा बारह नवंबर को। ठीक है, कहाँ पर किस किस में कहाँ स्थित है ये? तो ये गंगा नदी पर स्थित है ये पहला मल्टी मॉडल टर्मिनल। तो ये चीज़ आपको यहाँ से ध्यान होनी चाहिए। आप मुझे कमेंट करके बताइए कि उत्तर प्रदेश विधानसभा अध्यक्ष कौन है वर्तमान में, और साथ ही साथ उत्तर प्रदेश के मुख्य न्यायाधीश कौन है ये, क्योंकि ये जो है काफ़ी पूछा जाता है एग्जाम में। विधानसभा अध्यक्ष कौन है ये जरूर बताइएगा। Okay, so thank you so much इस वीडियो को देखने के लिए। आपका दिन शुभ हो। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। हम मिलेंगे इसके नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.